मैं जानती हूँ कि शिक्षा का क्या महत्व होता है। मैंने अपनी लाइफ में देखा है, क्योंकि मैं एक दिव्यांग शिक्षिका रही हूँ। मैं जहाँ तक होता है, आप लोग सामान्य लोग हैं तो दौड़ के करोगे, मैं बैठ के करूँगी, बस यही अंतर है। पर करके दिखाऊँगी और जब तक वो काम को कंप्लीट नहीं करूँगी तो मुझे चैन नहीं आता।
जिस शिक्षिका को राष्ट्रपति सम्मान पुरस्कार मिला, मैं उनका शिष्य हूँ और सौभाग्य ये है कि आज मैं उनका इंटरव्यू कर रहा हूँ। तो एक शिक्षिका ने पूरा प्रयास किया कि अपने ज्ञान को हर उस वर्ग तक पहुँचाया जाए जिन्हें इनकी ज़रूरत है। हमने एक तस्वीर देखी थी प्रधानमंत्री जी के साथ आपकी एक तस्वीर है, कुछ आप बात कर रहे थे, क्या बातचीत थी?
वैसे मेरा बच्चे का ऐसा कमजोरी करके उसको ना एहसास नहीं होना, सबका जैसे उसको आगे निकालना है।
अम, बहुत कठिनाइयाँ हैं, बहुत दुख है, पर एक एक कठिनाई को मैंने एक अवसर में बदला है।
मेरा बेटी नौ साल नौ महीने की थी, पोलियो आ गया था। फिर उसके बाद सत्यनारायण में भर्ती किया था। फिर डॉक्टर साहब बोल दिया ये तो ज़िंदगी में ऐसे रहेगा, ठीक नहीं होगा।
शिक्षक दिवस बीते कुछ ही दिन हुए हैं और शिक्षक दिवस के दिन पूरे भारत से 50 शिक्षकों को राष्ट्रपति सम्मान पुरस्कार दिया गया। और एक खबर जो है हमारे पूरे BHILAI शहर, पूरे chhattisgarh में फैली कि chhattisgarh से भी एक शिक्षिका को राष्ट्रपति सम्मान पुरस्कार मिला है। उनका नाम K.Sharda है। और संयोग ये है कि जो शिक्षिका, जिस शिक्षिका को राष्ट्रपति सम्मान पुरस्कार मिला, मैं उनका शिष्य हूँ और सौभाग्य ये है कि आज मैं उनका इंटरव्यू कर रहा हूँ, जो मेरे लिए काफ़ी बड़ी बात है। और आपको खूब सारी शुभकामनाएं। राष्ट्रपति सम्मान पुरस्कार मिला, शिक्षक को लेकर chhattisgarh का नाम, इतना नाम रोशन किया आपने, कैसा महसूस हो रहा है, क्या कहना चाहेंगे?
नमस्कार, मैं K.Sharda, शासकीय पूर्व माध्यमिक शाला Khedamara, block and district durg, chhattisgarh की शिक्षिका हूँ। और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मैंने जो है नेशनल पर अपने स्टेट को रिप्रेजेंट किया और इतना बड़ा सम्मान मुझे मिला, इसकी इतनी खुशी है मैं शब्दों में व्यक्त नहीं कर सकती। और एक अलग ही अनुभव रहा, जो सपने मैंने देखे थे वो सपने पूरे हुए, तो बहुत अच्छा लग रहा है।
जी, अ, इस एक कड़ी कब जुड़ी कि कब आपको मालूम पड़ा कि सम्मान के लिए आपका नाम भी दाखिल किया गया है और आपने क्या कुछ काम किया है? मैंने सुना आपने तमाम किताबें लिखी हैं डिजिटल फॉर्म पर भी, क्या कुछ था वो बताइए।
अम, मैंने बहुत ही आ, काम किया है। आ, मैं स्टार्टिंग आप लोगों को बताना चाहूँगी कि कोविड नाइन्टीन के समय जब स्कूल और कॉलेजेस बंद हो गए थे तो हम एकदम से रह गए घर पे। लेकिन मैं जानती हूँ कि शिक्षा का क्या महत्व होता है, मैंने अपनी लाइफ में देखा है, क्योंकि मैं एक दिव्यांग शिक्षिका रही हूँ और मैंने पढ़ा, पढ़ लिख कर आज एक शिक्षक बनी हूँ। तो मैं जानती हूँ कि लाइफ में अगर शिक्षा ना हो तो इंसान की ज़िंदगी क्या हो सकती है। और चूँकि मैं दिव्यांग होकर भी आज सेल्फ डिपेंडेंट हूँ, अपने परिवार को भी देख रही हूँ, तो ये सब संभव हो पाया है शिक्षा के कारण। इसलिए मैं नहीं चाहती थी कि कोई भी बच्चा शिक्षा से वंचित ना हो। इसलिए मैंने उस समय कोविड नाइन्टीन के समय बहुत सारे वीडियोस बनाए। तब कुछ भी हम जानते नहीं थे कैसे बनता है, किसका क्या यूज़ होता है, कुछ नहीं पता था।
जी जी।
बस एक ठोक मोबाइल उठाया, रिकॉर्ड किया, वीडियो बनाया पढ़ाते हुए और उसको डाल दिया यूट्यूब में।
हम्म। हम्म।
तब मुझे लगा कि हाँ, ये अच्छा माध्यम है कि मैं बच्चों तक पहुँचा पा रही हूँ।
हम्म।
तो उस शुरुआत वहाँ से हुई। मैंने 270 वीडियोस बनाए थे और हमारे स्कूली शिक्षा विभाग का वेबसाइट है C G school dot in, उस पर 270 वीडियोस को डाल दिए, जिसका उपयोग कोई भी बच्चा कर सकता था।
जी। जी।
उसमें से 200 वीडियोस को जो कक्षा छठवीं से लेकर बारहवीं तक के हैं, उनको एजुकेशन मतलब हमारे स्कूली शिक्षा विभाग द्वारा अप्रूवल भी प्राप्त हुआ। तो ये शुरुआत हुई। फिर बहुत सारे बच्चे चूँकि मोबाइल जो है, मोबाइल और इंटरनेट की कनेक्टिविटी ये सब अवेलेबल नहीं थी, तो मुझे लगा कि ऑफलाइन भी जाना चाहिए।
जी।
फिर ऑफलाइन की कक्षाओं में भी संचालित किए और ऐसे ही बुल्टू का बोल उसके माध्यम से जो पेरेंट्स ना तो ऑनलाइन अपने बच्चों को जोड़ पा रहे हैं, ना ही स्कूल भेज रहे हैं, क्योंकि कोविड नाइन्टीन का समय था।
हम्म।
तो ऐसे पेरेंट्स से भी मिलके मैंने बुल्टू का बोल मतलब ब्लूटूथ से कनेक्ट करके उनको एजुकेशनल जो भी हमारे मटेरियल थे, ताकि बच्चे बैठ के घर में पढ़ सकें, तो वैसा भी काम किया।
हम्म।
और फिर शुरुआत वहीं से डिजिटल चीज़ों को सीखने की और अपने शिक्षण में इम्प्लीमेंट करने की शुरुआत हुई। और इसी तरह से मैंने ए आर टेक्निक मतलब augmented reality, cartoon videos, digital tools और ये digital T L M, offline T L Ms, ऐसे बहुत सारी चीज़ों का निर्माण किया।
जी।
साथ ही साथ मुझे बुक लिखने की आवश्यकता इसलिए महसूस हुई कि हम जब पढ़ा रहे हैं या यूट्यूब में डाल रहे हैं तो सारे लोग नहीं देखते हैं, तो उनको मतलब वो भी देख सकें तो हम तो स्कूल में पढ़ाते ही हैं और ऑफलाइन ये वीडियोस के माध्यम से भी होता है, लेकिन अगर ये बुक्स रहेंगी तो ये हमारे लंबे समय तक बनी रहेंगी, इसका इस्तेमाल कभी भी कोई भी बच्चा उठा के कर सकता है।
हम्म। जी। जी।
तो ये सोच के मुझे जो जो ज़रूरत है, मतलब बोलते हैं ना व्यक्ति की ज़रूरत उसके हिसाब से काम कराती है, तो मुझे जहाँ जहाँ लगा कि इस चीज़ पे बुक्स बननी चाहिए तो फिर मैंने उसकी शुरुआत की।
हम्म।
अभी तक मैंने ट्वेंटी बुक्स लिखी हुई हैं जो हमारे बच्चों से रिलेटेड हैं, जिसमें नैतिक कहानियाँ हैं, अ, मतलब जीवन स्वास्थ्य से संबंधित हैं।
हम्म।
और गणित विषय पे हैं और मैंने जो है एनईपी जो एनईपी हमारे न्यू एजुकेशन पॉलिसी बहुभाषा को बहुत बढ़ावा दे रहा है तो बहुभाषा में भी मैंने कुछ बुक्स का निर्माण किया है।
जी। जी।
इसमें मैंने हल्बी जानकार शिक्षकों की मदद से हल्बी में पुस्तक भी बनाई है, जो हल्बी मतलब हल्बी बोली जो है बस्तर क्षेत्र में ज़्यादा बोली जाती है, वहाँ के जो शिक्षक भी इसमें मेरे साथ शामिल हुए और ये जो है हमारे मतलब उसमें बस्तर का कल्चर है, नैतिक कहानियाँ हैं, नैतिक शिक्षा से संबंधित जो नैतिक ज्ञान कराती हैं, ऐसी चीज़ों को समाहित करके पुस्तक बनाया।
जी। अच्छा। अच्छा, अच्छा। हम्म, हम्म। जी।
तो इस और जो मैंने अपने टीचिंग में गतिविधि आधारित शिक्षण, खेल खेल में शिक्षा जैसे अनेकों नवाचारों का भी प्रयोग किया है, जिसके कारण जो है मुझे इस बड़े सम्मान के लिए चयनित किया गया, जो मुझे बहुत खुशी है कि इसमें मेरा चयन हुआ।
जी। बिल्कुल। जी। तो एक शिक्षिका ने पूरा प्रयास किया कि अपने ज्ञान को हर उस वर्ग तक पहुँचाया जाए जिन्हें इनकी ज़रूरत है और लगभग पहुँच चुका है और पूरा देश जान चुका है। जिस दिन आप दिल्ली पहुँची और सम्मान किया गया आपका, हमने एक तस्वीर देखी थी प्रधानमंत्री जी के साथ आपकी एक तस्वीर है, कुछ आप बात कर रहे थे, क्या बातचीत थी वो?
आ, मुझे बहुत अच्छा लगा कि मैं फर्स्ट टाइम हमारे देश के लीजेंड से मिली, इतने महान व्यक्ति, मतलब सब उनके कायल हैं, तो मैं उनको देखते ही रह गई, कोई शब्द नहीं थे।
हम्म।
और फिर वो जब मेरे पास आए, मुझसे मेरा परिचय मांगा, मुझसे बहुत अच्छा लगा, बिटिया शब्द करके मुझे संबोधन किया उन्होंने, और एक अलग ही अनुभव रहा, मेरे कार्यों को जाना और मुझे मोटिवेट किया, तो इसकी मुझे बहुत खुशी है।
जी, जी। एक पल होता है कि व्यक्ति अपने सा पुराने कई सालों की जो मेहनत है एक फ्लैशबैक में देख लेता है, शायद ये फ्लैशबैक आपके लिए वो क्षण होगा। तो उस वक्त आपको सबसे ज़्यादा प्रिय क्या लगा था और आपकी ऐसी कौन सी मेहनत आपका आपके सफ़र में ऐसा कौन सा पल था जो आपको भावुक करता है?
हम ये सफ़र कोई आसान नहीं था। अम, बहुत कठिनाइयाँ हैं, बहुत दुख है, पर एक एक कठिनाई को मैंने एक अवसर में बदला है। कठिनाइयाँ आती ही हैं लाइफ में, पर हमको उनको कैसे लेना है ये हम पे डिपेंड करता है। मैं जहाँ तक होता है, आप लोग सामान्य लोग हैं तो दौड़ के करोगे, मैं बैठ के करूँगी, बस यही अंतर है, पर करके दिखाऊँगी और जब तक वो काम को कंप्लीट नहीं करूँगी तो मुझे चैन नहीं आता। तो बस इसी तरह की राह पकड़ी और वो जो डेडिकेशन था वो उसी के आधार पर मुझे ये सम्मान मिला और इसमें और उत्साह के साथ मैं आगे और अच्छा काम करूँगी, ये मनोबल <laughs> और बढ़ गया है। अब ये रास्ता समझिए मेरी ये शुरुआत है।
हम्म। जी, जी। कोई भी दुख मनुष्य के साहस से बड़ा नहीं होता, ये उसका सीधा-सीधा जो है परिणाम है। और आगे क्या योजनाएँ हैं आपकी, एक शिक्षक होने के नाते आप उन सभी छात्रों के लिए और क्या कुछ करना चाहते हैं?
अ, मेरा उद्देश्य है कि मैं अपने स्कूल में एक आईसीटी लैब स्थापित करूँ। तो मैं उसी के लिए प्रयास कर रही हूँ। साथ ही साथ मैं कुछ और मल्टी लैंग्वेज में और बुक्स बनाना चाहती हूँ और अपना एक अच्छा खासा ई लाइब्रेरी भी तैयार करना चाहती हूँ। तो उसकी शुरुआत मैंने कर दी है और देखिएगा आगे एकदम अच्छा परिणाम भी रहेगा।
जी जी। एक सवाल था कि तमाम ऐसे लोग और कुछ विद्यार्थियों का भी ऐसा कहना है कि शिक्षा जो है व्यापार बन चुका है और शिक्षक उस व्यापार को चला रहे हैं। आपको राष्ट्रपति सम्मान समारोह में बुलाया गया, पुरस्कार दिया गया, इस विषय पर आप क्या सोचती हैं कि शिक्षा को वाकई व्यापार बनाया जा रहा है और अगर बनाया जा रहा है तो उस पर आपकी क्या टिप्पणी है?
अ, मेरा यही कहना है, ऐसा नहीं है। शिक्षक अपने बच्चों के लिए काम करते हैं और ज़्यादातर जो ग्रामीण क्षेत्र के बच्चों के लिए जो काम करते हैं, आप उनको कोई भी चीज़ें जैसे जो स्टूडेंट्स रहते हैं उनके लिए कोई भी वो नहीं रहता, जो वो स्कूल में जाके पढ़ते हैं बस वहीं तक उनका सीमित रहता है। तो हम ऐसे बच्चों को टैकल करते हैं जिनके माता पिता भी उनको पढ़ाते नहीं हैं और चूँकि वे खुद ही मज़दूर वर्ग के बच्चे हैं, अधिकांश बच्चे मज़दूर वर्ग के हैं, तो उनको वो जो स्कूल में आके पढ़ते हैं तो ऐसे बच्चों को हम तराश के लेके आ रहे हैं। तो बहुत अच्छा काम भी कर रहे हैं। कहीं एक आध अपवाद तो हर जगह होता ही है, पर सभी को इसमें इंक्लूड नहीं किया जा सकता।
बिल्कुल। chhattisgarh में जब नाम आया K.Sharda तो आप तक पहुँचा होगा और आपको मालूम होगा। और BHILAI क्षेत्र से, कैंप वन क्षेत्र से आप हैं, तो जब मालूम पड़ा आपके आसपास के लोग, आसपास के पड़ोसी लोगों का क्या रिएक्शन था, आपको कितने कॉल्स आए?
<laughs> बहुत अच्छा, वो सभी तो इतने खुश क्योंकि पूरे chhattisgarh से एक का होना एक अलग ही वो था। और जब मैं कल आई हूँ, कल मैं रात में, तो हमारे जो कॉलोनी के जो कॉलोनी वासी हैं तो इन्होंने इतना अच्छा हमें रिस्पॉन्ड किया और हमारे तेलुगु समाजम वाले भी सम्मानित करने के लिए आए। तो ये अलग ही अनुभव है कि बता नहीं सकते, बहुत खुशी का क्षण था और बहुत अच्छा भव्य स्वागत किया गया, तो ये बहुत अच्छा लग रहा है।
जी। जी जी। आपको जो पुरस्कार मिला एक बार वो देखते हैं, दर्शकों को दिखाते हैं कि ये वही पुरस्कार है जिन्हें आप लगातार तमाम अखबारों में, इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब के तमाम सोशल मीडिया क्षेत्रों पर देख रहे हैं। और हम जो कुछ बातचीत किए हैं और मेरी जो सवाल थे आपको कैसे लगे ये भी बताइएगा। और इस कड़ी में इनके यहाँ तक बढ़ने का जो राज है, इनका परिवार है। परिवार से ये बात करते हैं। और मैंने कहा भी था कि कोई दुख मनुष्य के साहस से बड़ा नहीं होता। इनके साहस को तो हमने देख लिया, अब इनके परिवार को देखने की बारी है। आइए चलते हैं, सभी से बात करते हैं। तो जैसे कि मैंने कहा कि परिवार से बात करना भी ज़रूरी है और परिवार के जितने भी मेंबर्स हैं यहाँ पर हैं और कुछ छोटे बच्चे हैं उनका भी इंतज़ार हो रहा है, क्योंकि जब कोई अपने परिवार में इतना बड़ा नाम कर लेता है तो छोटे से लेकर बड़े तक हर किसी को बहुत खुशी होती है और उस खुशी को दिखाना भी हमारा काम है।
हमें बहुत खुशी हुई।
जी।
ये तो बहुत गर्व की बात है और सम्मान की बात है।
जी।
इस चीज़ के लिए हमारे पूरे घर में, पूरे परिवार, पूरे हमारी फैमिली और पूरे chhattisgarh के लिए बहुत ही गर्व की बात है।
जी जी।
तो खुशी तो बहुत ज़्यादा हुई।
तो हमारे साथ उनकी मम्मी भी हैं और आपको जब ये मालूम पड़ा तो आप की खुशी कहाँ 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 तक पहुँची, थोड़ा बताइए।
मैं बहुत खुश बहुत खुश है बेटा, बहुत खुश है।
हाँ। अच्छा, आसपास के पड़ोसी लोग या गांव वाँव से कॉल आने लगे थे आपके पास?
बहुत कॉल आया, हमारा परिवार पूरा सब लोग खुश है।
हम्म।
हमारा जो हमारा बिराज वाला है ना, सब लोग खुश हैं।
हम्म।
ऐसा बच्चे इतना आगे आया करके सबको खुश है।
अच्छा, जब पढ़ाई वगैरह कर रहे थे तो उस वक्त लगता था कि इतना बड़ा पद हासिल कर पाएंगे, इतना बड़ा नाम हासिल कर पाएंगे?
मेहनत किए तो करना से तो आएगा ही करके हम लोग को उम्मीद था।
हम्म।
हम लोग जो भी मेहनत करेंगे लेकिन मेरा बच्चा आगे जाना है।
जी जी।
हाँ।
अब बोलते हैं कि व्यक्ति के अंदर कोई ना कोई कमज़ोरी होती है तो वो उस कम, उस कमज़ोरी को ही लेकर रह जाता है, आगे नहीं बढ़ पाता। इस विषय में माँ क्या कहना चाहती है?
नहीं, हम लोग ऐसे नहीं सोचे, हम लोग नहीं सोचे वैसे।
हम्म।
मेरा बच्चे का ऐसा कमजोरी करके उसको ना एहसास नहीं होना, सबका जैसे उसको आगे निकालना है।
हम्म। जी जी।
हाँ।
हम्म।
और हम मतलब मुझे दूर दूर से कॉल आ रहे हैं कि तुम्हारी बुआ को इतना बड़ा अवार्ड मिला तो बहुत बड़ी बात है।
हम्म।
तो हम लोग बहुत खुश है, पूरी फैमिली ही हमारी खुश है और chhattisgarh का नाम रोशन हुआ है, वो बहुत बड़ी बात है।
धन्यवाद।
हम तो यही बोलते हैं कि हमारे बच्चे भी अपनी बुआ जैसे आगे बढ़े।
बताइए, हमारे साथ अ, मैम के पिताजी भी हैं और इनको कैसा महसूस हो रहा है ये समझते हैं। और सबसे पहला सवाल आपसे है कि जब अ, मैम छोटी रहा करती होंगी, पढ़ाई वढ़ाई करती होंगी, तो उनकी पढ़ाई लिखाई कैसी थी, उनका उनका रुचि किसमें सबसे ज़्यादा हुआ करता था?
नमस्कार, मेरा बेटी नौ साल नौ महीने की थी, पोलियो आ गया था। फिर उसके बाद सटनाइन में भर्ती किया था। फिर डॉक्टर साहब बोल दिया ये तो ज़िंदगी में ऐसे रहेगा, ठीक नहीं होगा।
हम्म।
तब मेरा मन में आया, मैं बेटी को अच्छे से पढ़ाएंगे, आगे बढ़ के अच्छा स्थिति बनेगा। मैं जाके स्कूल में कंधे में लेके छोड़ता था, फिर लेके आके घर पे रखता था।
हम्म।
कभी साइकिल में ले छुट्टी मांग के आता था ड्यूटी से, फिर बेटी को छो घर लेके आता था।
हम्म।
इस तरह बेटी को बहुत हमारा प-, मैं नहीं, मेरा परिवार, मेरा बेटा, सब लोग, उसका माँ सभी बहुत मेहनत से उसको आगे पढ़ के आगे लाएगा, बहुत बड़ा बनना चाहिए करके सोचा। आज भगवान का दया से श्री राष्ट्रपति हाथों से सम्मान मिला। हम लोग, मैं, मेरा परिवार बहुत खुशी मानते हैं।
हमारे साथ के लतिका जी बैठी हैं और K.Sharda मैम इनकी बुआ हैं और स्कूल के यूनिफॉर्म में बैठी हैं। और क्या कहना चाहेंगे, कब आपको मालूम पड़ा कि बुआ को दिल्ली बुलाया गया और राष्ट्रपति सम्मान पुरस्कार दिया गया?
मैंने मतलब बहुत दिनों से इनका मेहनत देखा है और ट्वेंटी सेवन को डिक्लेयर हुआ इनका नाम।
जी।
तो घर में बस मैं ही नहीं, बाकी सब बहुत खुश हैं।
हम्म,
और अभी भी हम लोग इतने खुश हैं कि राष्ट्रपति अवार्ड कम तो नहीं होता है तो बहुत खुश हैं हम सभी घर में।
हम्म। स्कूल वगैरह में मालूम पड़ा कि नहीं आपके?
हाँ स्कूल में मेरे टीचर्स, स्टूडेंट्स और मेरे क्लोज़ फ्रेंड्स सभी को पता है ये बात।
हाँ। हम्म। तो आसपास के लोगों को भी मालूम होगा और जैसे कि मैम ने मेरे मैम से मेरी बात हुई तो उन्होंने कहा कि बहुत अच्छे से स्वागत किया गया था यहाँ पर।
हाँ कल कल बहुत अच्छे से हमने स्वागत किया उनका रात में और केक वगैरह भी हम काटे तो एक मेमोरेबल चीज़ है हमारे लिए।
हम्म। हम्म। तो फीलिंग क्या स्टार वाली हो रही है, कैसा लग रहा है?
हो तो रही है वैसे।
हो रही है। अ, जैसे कि उनकी माताजी ने कहा कि कमज़ोरी को वो अपना ताकत बनाकर इतने आगे पहुंच पाए हैं और इससे सब लोग सीख सकते हैं। और जब अ, K.Sharda मैम यहाँ तक पहुंच सकती हैं तो हर वो शिक्षिका, हर वो विद्यार्थी आगे बढ़ सकता है। तो लगातार KPnews को देखते रहिए और अगर आप भी chhattisgarh से हैं और इस खबर को देख रहे हैं और आपकी भी, आपके क्षेत्र की भी किसी, किसी शिक्षिका ने इतना बड़ा नाम हासिल किया है तो उन्हें भी जाकर बधाई दीजिए, क्योंकि मैंने तो आकर बधाई दे दिया है। और लगातार KPnews को देखते रहिए। धन्यवाद।